तकदीर के खेल से निराश नहीं होते, ज़िंदगी में ऐसे कभी उदास नहीं होते। हाथों की लकीरों पर क्यों भरोसा करते हो, तकदीर उनकी भी होती है जिनके हाथ नहीं होते। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 1 अगस्त और आज के जितने भी करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने इस वीडियो में आपके लिए लेकर आ गया हूं। साथ ही साथ क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। इस वीडियो के लास्ट में आपसे करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। और आज की वीडियो की pdf फाइल आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, उसमें क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। और जो दोस्त चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में जो बेल आइकन उसको ऑन कर लें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में 5 बजे करंट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती है। दोस्तों दोस्तों आज मेरा जन्मदिन है, तो प्लीज़ आप लोग अपना स्नेह, प्यार और आशीर्वाद जरूर दीजिएगा ताकि मैं आप सबके लिए ऐसी अनवरत और अब सेवा करता रहूँ वीडियोज़ ला के, ठीक है। और आज देखते हैं आप लोग कितना प्यार करते हैं, तो फटाफट लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को आज ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन दोस्तों, प्रथम नेपाल भारत थिंक टैंक शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो प्रथम नेपाल भारत थिंक टैंक शिखर सम्मेलन दोस्तों काठमांडू में शुरू हुआ है। देखिए दोस्तों, पहला नेपाल भारत थिंक टैंक शिखर सम्मेलन दोनों देशों के बीच अधिक सहयोग और ज्ञान साझा करने के लिए काठमांडू में शुरू हो गया है। और आपको बता दें दोस्तों, शिखर सम्मेलन संयुक्त रूप से एशियाई संस्थान के कूटनीति और अंतर्राष्ट्रीय मामलों और नेहरू मेमोरियल संग्रहालय पुस्तक द्वारा पुस्तकालय द्वारा आयोजित किया जा रहा है। आपको बता दें दोस्तों, जो नेपाल के पूर्व पीएम हैं और नेपाल के सत्तारूढ़ कम्युनिस्ट पार्टी के सह अध्यक्ष पुष्प कमल दहल प्रचंड ने शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया है। और दोस्तों इसका उद्देश्य क्या है शिखर सम्मेलन का? तो इसका उद्देश्य दोस्तों दोनों देशों में विचार विमर्शों के बीच बहुमुखी सहयोग के माध्यम से भारत और नेपाल के बीच द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत बनाना है, ठीक है। तो प्रथम नेपाल भारत थिंक थिंक टैंक शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? ये शुरू हुआ नेपाल की राजधानी काठमांडू में। बात करें दोस्तों नेपाल की, नेपाल के जो करंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर दोस्तों वो है खड़ग प्रसाद शर्मा ओली। और बात करें राष्ट्रपति की, तो वर्तमान में जो राष्ट्रपति हैं नेपाल की वो हैं विद्या देवी भंडारी जी। और नेपाल की करेंसी दोस्तों वो है रुपया, नेपाली रुपया है। और दोस्तों नेपाल की बात हो रही तो एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है कि महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो महात्मा बुद्ध का जन्म दोस्तों नेपाल के लुम्बिनी में हुआ था। और कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था, ठीक है। तो प्रथम नेपाल भारत थिंक टैंक शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? ये शुरू हुआ नेपाल की राजधानी काठमांडू में। इसका उद्देश्य क्या है? दोनों देशों के दोनों देशों में विचार विमर्शों के बीच बहुमुखी सहयोग के माध्यम से भारत और नेपाल के बीच द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत बनाना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में तीसरा ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल कहाँ आयोजित हुआ? तो हाल ही में तीसरा ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल दक्षिण अफ्रीका में आयोजित हुआ, यानी ऑप्शन डी राइट है। देखिए दोस्तों, तीसरा ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल अंतर्राष्ट्रीय डरबन फिल्म फेस्टिवल के साथ दक्षिण अफ्रीका के डरबन में हुआ है और इसका दोस्तों अंतिम दिन था वो इंडिया कंट्री डे के रूप में मनाया गया है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है दोस्तों? तो इस फिल्म फेस्टिवल का उद्देश्य दोस्तों ब्रिक्स देशों से विश्व स्तरीय फिल्म प्रस्तुतियों को जश्न मनाने और इन देशों से अधिक सहयोग को प्रेरित करने के उद्देश्य से किया गया है। आपको बता दें कि तीसरे ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल डरबन में दक्षिण अफ्रीका में भारतीय फिल्मों द्वारा जो जीते गए पुरस्कार थे वो कौन कौन से थे? तो इसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दोस्तों भनिता दास को विलेज रॉक स्टार के लिए मिला है और सर्वश्रेष्ठ फिल्म मिला है अमित मसूरकर की न्यूटन को और सर्वश्रेष्ठ ज्यूरी अवार्ड मिला है रीमा दास की विलेज रॉक स्टार को। ठीक है, तो हाल ही में तीसरा ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल कहाँ आयोजित हुआ? दक्षिण अफ्रीका के डरबन में। ठीक है, यानी ऑप्शन डी राइट है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किस राज्य ने अपने पहले गाय अभ्यारण्य के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो हाल ही में दोस्तों राजस्थान गवर्नमेंट ने अपने पहले गाय अभ्यारण्य के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। देखिए दोस्तों, राजस्थान गवर्नमेंट ने दस हज़ार गायों के लिए एक आश्रय हेतु अपना पहला गाय अभ्यारण्य बनाने के लिए सोहन लाल जी बुलदेव जी ओझा गो, गौशाला समिति एक निजी ट्रस्ट के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। किसके साथ किया है ये हस्ताक्षर? सोहन लाल जी बुलादेव जी ओसा गौशाला समिति के साथ, जो तो निजी ट्रस्ट है, इनके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। आपको बता दें कि गाय अभ्यारण्य बीकानेर जिले में 220 से अधिक हेक्टेयर क्षेत्र में फैला होगा और यह राजस्थान में पहला गाय अभ्यारण्य होगा और यह बीकानेर के नेपासर में स्थित होगा। इससे पहले आपको बता दें दोस्तों कि जो पहला भारत का पहला गाय अभ्यारण्य था वो मध्य प्रदेश के आगर मालवा जिले में सितंबर 2017 में सरकार द्वारा स्थापित किया गया था। ठीक है, तो पहला भारत का पहला गाय अभ्यारण्य कहाँ था? मध्य प्रदेश के आगर मालवा जिले में 2017 में एमपी गवर्नमेंट द्वारा स्थापित किया गया था। जबकि अभी हाल ही में किस राज्य ने अपने पहले गाय अभ्यारण्य के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? ये किया दोस्तों राजस्थान गवर्नमेंट ने। ठीक है, चलिए अब दोस्तों एचएसबीसी इंडिया ने किसे सीईओ के रूप में नामित किया है? तो एचएसबीसी इंडिया यानी हांगकांग और शंघाई बैंकिंग निगम, इसका फुल फॉर्म क्या है? हांगकांग और शंघाई बैंकिंग निगम ने सुरेंद्र रोसा को सीईओ के रूप में नामित किया। देखिए दोस्तों, हांगकांग और शंघाई बैंकिंग निगम ने नियामक अनुमोदन के अधीन एचएसबीसी इंडिया के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में सुरेंद्र रोसा की नियुक्ति घोषणा की है। और ये किसका स्थान लेंगे? तो ये लेंगे दोस्तों किसका? जयंत रिखे का। ये जयंत रिखे का स्थान लेंगे जो वर्तमान में एशिया प्रशांत के लिए एचएसबीसी के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ग्रुप के प्रमुख हैं। ठीक है, और दोस्तों एचएसबीसी बैंक का मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय दोस्तों कहाँ पे? लंदन यूके में है। ठीक है, बात करें दोस्तों यहाँ पे वाईसी देवेश्वर की, तो वाईसी देवेश्वर वर्तमान में आईटीसी के चेयरमैन है, यानी आईटीसी का फुल फॉर्म है इंडियन टोबैको कंपनी। इसका हेडक्वार्टर दोस्तों इस कंपनी का कोलकाता में, वेस्ट बंगाल में। ठीक है, और बात करें दोस्तों नंदन नीलेकणी जी की, तो नंदन नीलेकणी जी वर्तमान में इन्फोसिस के चेयरमैन हैं। ठीक है, इन्फोसिस की स्थापना कब हुई थी? सात जुलाई उन्नीस सौ इक्यासी में। और इन्फोसिस का जो दोस्तों मुख्यालय हेडक्वार्टर है कंपनी का वो है बेंगलुरु कर्नाटका में। ठीक है, तो एचएसबीसी इंडिया ने यानी हांगकांग और शंघाई बैंकिंग निगम ने किसे सीईओ के रूप में नामित किया है? तो नामित किया सुरेंद्र रोसा को जयंत रिखे के स्थान पर। इस क्वेश्चन से आपको इतनी सारी जानकारी मिल जाती है। अगले क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में रमपदा चौधरी का निधन हो गया, वह किस भाषा के प्रसिद्ध लेखक थे? तो हाल ही में रमपदा चौधरी का निधन हो गया दोस्तों, वह बंगाली भाषा के प्रसिद्ध लेखक थे। देखिए दोस्तों, प्रसिद्ध बंगाली लेखक रमपदा चौधरी, जिनकी कहानी अभिमन्यु को एक फिल्म एक डॉक्टर की मौत में बनाया गया था, का निधन हो गया है और वो पंचानवे वर्ष के थे। आपको बता दें कि उन्होंने उन्नीस सौ अठासी में दोस्तों बारी बदले जाए के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार सम्मानित किया गया था। किसके लिए? बारी बदले जाए के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार सम्मानित किया गया था। और वह दोस्तों रविंद्र पुरस्कार, आनंद पुरस्कार और रविंद्रनाथ टैगोर मेमोरियल अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार के भी प्राप्तकर्ता थे। और उनकी आखिरी पुस्तक थी हरानो खटा, जो 2015 में प्रकाशित हुई थी। कौन सी आखिरी पुस्तक? हरानो खटा। और इसके अलावा यहाँ पे आपको ये भी याद रखना है, बारी बदले जाए के लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ अठासी में मिला था। ठीक है, तो हाल ही में रमपदा चौधरी का निधन हो गया, किस भाषा के प्रसिद्ध लेखक थे? तो थे दोस्तों बंगाली भाषा के। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, टीसीएस को पीछे कर भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बन गई है? तो टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज को पीछे कर भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी दोस्तों बन गई रिलायंस इंडस्ट्रीज, यानी ऑप्शन सी राइट है। देखिए दोस्तों, भारत के सबसे धनी व्यक्ति मुकेश अंबानी के नेतृत्व वाली Reliance Industries Limited Tata Consultancy Services को भारत में सबसे मूल्यवान कंपनी बनने के लिए पीछे किया है। आपको बता दें कि टीसीएस के 7.39 ट्रिलियन की तुलना में रिलायंस का बाजार पूंजीकरण जो था दोस्तों वो 7.44 ट्रिलियन रुपए था। और आपको बता दें कि रिलायंस ने अभी हाल ही में अप्रैल जून तिमाही के लिए नौ हज़ार चार सौ उनसठ करोड़ रुपए का सबसे ज़्यादा तिमाही शुद्ध लाभ दर्ज किया है। तो टीसीएस को पीछे कर भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बन गई है? ये बन गई रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, यानी ऑप्शन सी राइट है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मोबाइल वितरण योजना मोबाइल तिहार लॉन्च किया है? तो दोस्तों हाल ही में जो है तो छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने मोबाइल वितरण योजना मोबाइल तिहार लॉन्च किया। देखिए दोस्तों, अभिनेत्री कंगना रनौत और छत्तीसगढ़ के सीएम रमन सिंह ने संचार क्रांति योजना के तहत मोबाइल तिहार नामक एक स्मार्टफोन वितरण योजना शुरू की है। और इस योजना में दोस्तों 45 लाख महिलाओं और 5 लाख बच्चों को स्मार्टफोन वितरण सहित पाँच सौ छप्पन नए मोबाइल टावरों को स्थापित स्थापना इसमें शामिल है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ सरकार ने नेटवर्क कनेक्टिविटी में सुधार और स्मार्टफोन के साथ युवाओं को सशक्त बनाने की दिशा में काम कर रही है। ठीक है, तो हाल ही में किस राज्य सरकार ने मोबाइल वितरण योजना मोबाइल तिहार लॉन्च किया है? तो लॉन्च किया दोस्तों छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने। ठीक है, और यहाँ के सीएम जो हैं रमन सिंह और अभिनेत्री कंगना रनौत के साथ ये जो तो वितरण शुरू किया, योजना शुरू की है। छत्तीसगढ़ के वर्तमान राज्यपाल कौन है? बलराम दास जी टंडन और सीएम आपको बताया रमन सिंह है। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में वैज्ञानिकों ने मानव कोशिकाओं से नए आकार की कोशिका खोज की, इसका नाम क्या है? तो हाल ही में वैज्ञानिकों ने मानव कोशिकाओं से नए आकार की कोशिका खोज की है, उसका नाम है दोस्तों स्कूटायर। ठीक है, अब देख लेते हैं दोस्तों कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया गया है? तो हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस दोस्तों उनतीस जुलाई को मनाया गया। प्रतिवर्ष दोस्तों उनतीस जुलाई को टाइगर दिवस, अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस मनाया जाता है। 99% स्टूडेंट ने इसका राइट आंसर दिया था क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल, आज का क्वेश्चन क्या है? आज का क्वेश्चन दोस्तों, मानव तस्करी के खिलाफ विश्व दिवस कब मनाया जाता है? तो मानव तस्करी के खिलाफ विश्व दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है तीन मई, बाईस मई, बारह नवंबर, तीस जुलाई। आपको राइट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। दोस्तों आज मेरा जन्मदिन है तो प्लीज़ आप लोग प्यार, स्नेह और अपना आशीर्वाद, दुआ जरूर दीजिएगा ताकि मैं आपके लिए ऐसी सेवा हमेशा करता रहूं। ठीक है, तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं कल की वीडियो के साथ। Bye bye, take care.